दा नौरदन हैरी जानवर को सरमीला जीब भी कहा जाता है क्योंकि अगर कोई इन पर हमला करता है तो ये उस पर पलट कर हमला भी नहीं करते हैं एलिफेंट श्रू नाम का जीब अपने मुह को हाते की सूंड की तरह इदर उदर घुमा सकता है इसलिए इसे एलिफेंट श्रू कहते हैं बीसल्स जानवर को किलिंग मसीन कहा जाता है क्योंकि ये दिन और रात सिर्फ सिकार ही करता है ये जब अपने सिकार को घेर लेता है तो उसके सामने डांस करने लगता है जिसे देखकर कुछ जीबों की तो डर से ही जान निकल जाती है